दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Tec.civil में। दोस्तों जैसा आप यहाँ देख रहे हैं कि प्लास्टर का काम हो रहा है, तो आज का वीडियो ये हमसे कुछ लोगों ने सवाल पूछा था कि सर एक बोरी अगर सीमेंट है तो उसमें हम कितना स्क्वायर फीट प्लास्टर कर सकते हैं, चाहे वो अंदर का प्लास्टर हो, बाहर का प्लास्टर हो या फिर छत का प्लास्टर हो। तो जैसा आप देख रहे हैं यहाँ जो मैं सीमेंट यूज कर रहा हूँ अपने घर में प्लास्टर करने के लिए, वो मैं लिया हूँ एम पी बिरला, जो ये सम्राट सीमेंट है, ये पीपीसी सीमेंट है, आप भी यूज कर सकते हैं, बहुत अच्छा सीमेंट है, वाटर प्रूफ भी होती है, मॉइस्चर रेसिस्टेंट भी होती है। अब दोस्तों क्या है कि ये प्लास्टर करने के लिए आपको एक बोरी अगर आप सीमेंट लेते हैं तो उसमें कितना स्क्वायर फीट प्लास्टर होगा, तो वो आपको बताने से पहले आपको कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट बातें प्लास्टर के बारे में बता दूँ, जो कि आपको प्लास्टर करने से पहले ध्यान रखना होता है। सबसे पहले जो जिस भी दीवार पर आप प्लास्टर करेंगे वो पहले से तर होना चाहिए, यानी उसमें नमी होनी चाहिए, और वो दीवार आप कोशिश करें दो दिन पहले से उसको गीली करके रखा जाए, तब जाकर प्लास्टर आपकी अच्छी पकड़ती है। फिर जो आपको मसाला बनाना है, तो जो यहाँ पे सीमेंट, सीमेंट कह रहा हूँ, जो बालू आप देख रहे हैं रिवर सैंड यूज किया गया है, वो बहुत अच्छे से वहाँ पे बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए। उसमें सिल्ट कंटेंट आप देख रहे हैं कि वहाँ पे पाँच से छः परसेंट से ज़्यादा उसमें सिल्ट कंटेंट नहीं होनी चाहिए, कंकड़ नहीं होनी चाहिए ज़्यादातर। और जो मसाला बनाना है आपको उतना ही मसाला बनाना है जो कि हमारा एक से दो घंटे में इस्तेमाल हो जाए, ज़्यादा पुराना मसाला आप इस्तेमाल नहीं करेंगे। फिर उसके बाद जब हम प्लास्टर कर लेते हैं तो चाहे अंदर का हो या बाहर का हो, आपको कम से कम उसमें सात दिन तक तराई करनी है, और कोशिश करें कि दो टाइम तराई की जाए, एक सुबह में और एक शाम में। ज़्यादा गर्मी है तो फिर आपको जो है कम से कम तीन टाइम तराई करनी है। और अभी जिस तरीके का मौसम हो रहा है, टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, आप देख रहे हैं अभी जून का महीना चल रहा है, तो इसमें जो है प्लास्टर आप कर लें, उसके कम से कम सात से आठ घंटे बाद आप प्लास्टर पर हल्का सा छिड़काव पानी का कर दें, ज़्यादा प्रेशर से नहीं करना है। और जो तराई करनी है आपको एक दिन बाद, यानी कि आप बीस या चौबीस घंटे के बाद शुरू कर सकते हैं। उसके बाद देखिए दोस्तों, अब क्या है कि जब हम अंदर का अब जो प्लास्टर करते हैं तो प्लास्टर के लिए हमें क्या होता है, हमें जो सीमेंट यूज होती है, कहाँ कहाँ यूज होती है, सबसे पहले आपको दीवार पे प्लास्टर करने से पहले उसका सीमेंट स्लरी, यानी कि दीवार को जो सीमेंट का घोल होता है उससे पूरा तरह से गीला करना पड़ता है, चाहे आप अंदर का प्लास्टर कर रहे हो या चाहे आप बाहर का कर रहे हो या फिर चाहे छत का कर रहे हो, तो सभी जगह जो सीमेंट है, सीमेंट पहले आपको घोल बनाई जाएगी, फिर लगाई जाएगी, तो उसमें भी हमारा सीमेंट यूज होता है। फिर जो हम प्लास्टर के लिए मसाला बनाते हैं तो उसके लिए यूज करते हैं। तो इस वीडियो में आपको मैं डिटेल में बताऊंगा कि अंदर का प्लास्टर करा रहा हूँ, बाहर का करा रहा हूँ या छत का करा रहा हूँ, तो एक बोरी सीमेंट में कितना स्क्वायर फीट होगा। अब जैसा देख रहे हैं कि अंदर का जो ये प्लास्टर हो रहा है, तो उसके लिए पहले आपको क्या करना है, दीवार पर पानी मारने के बाद पहले उसमें सीमेंट का जो स्लरी होता है, घोल होता है, वो बना के अच्छे से आपको जहाँ भी प्लास्टर करना है उस पर पहले उसको लगा लेनी है, और थोड़ा सा भी आपका ईंट दिखाई नहीं देना चाहिए, बिल्कुल उसको अच्छे से सीमेंट जो स्लरी है घोल लगा देनी है, तब उसके ऊपर आपको प्लास्टर करनी है। तो जो ये सीमेंट स्लरी आपको बनानी है, आप ए, एक लीटर अगर आप पानी ले रहे हैं तो उसमें आप एक लीटर सीमेंट, एक के जी सीमेंट लें, फिर उसको आप उस घोल को लगाएं। और फिर जो हम मसाला बनाते हैं तो क्या है कि अगर हम अंदर का प्लास्टर कर रहे हैं तो इसमें आपको देखिए एक रेशियो चार का हम मसाला बनाते हैं और जो प्लास्टर का अंदर का मोटाई रखते हैं वो कितना रखते हैं, बारह एम एम, दस से बारह एम एम। तो हमारा क्या होता है कि अगर हम पचास के जी का, के जी का बोरी लिए हैं तो उसमें तीन तसला, जो आप बड़ा वाला तसला देख रहे हैं यहाँ पे, तीन तसला उसमें हमारा क्या है, सीमेंट आता है। और उसमें जो हमें रिवर सैंड यानी जो बालू होती है, रेत होती है, वो हमें कितना ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या बारह से पंद्रह तसला आप उसमें मिला सकते हैं। तो यानी एक बोरी का अगर मसाला आप बना रहे हैं प्लास्टर के लिए, अंदर के लिए मैं बता रहा हूँ, तो आपको उसमें कितना बारह तसला आप उसमें बालू डालें और आप उसमें तीन तसला यानी एक बोरी पूरा आप उसमें सीमेंट डालें, तब जाके जो है आपका जो आ, मसाला है वो अच्छा बनेगा। फिर आप उसको आ, मिक्सिंग करें और मिक्सिंग उतना ही करें दोस्तों जो कि आपके आधे से एक घंटे में यूज हो जाए, ज़्यादा पहले का मसाला बना के ना रखें। तो वो अगर वैसा आप करेंगे तो फिर आपका क्या है कि मसाला अच्छा पकड़ नहीं बनाता है, प्लास्टर कमज़ोर हो जाता है। तो ये जो है अंदर का जो मैं आपको बताया कि अगर इस तरीके का करेंगे तो एक बोरी में आपका लगभग 100 स्क्वायर फीट प्लास्टर हो जाता है। वहीं जैसा आप बाहर का देख रहे हैं, बाहर के दीवार पे भी प्लास्टर करने से पहले आपको सीमेंट की स्लरी बनानी है, लगानी है उसको। और फिर बाहर का जो प्लास्टर होता है तो उसकी मोटाई हम लगभग 20 एम एम रखते हैं, ठीक है। और 20 एम एम के लिए हम जो बाहर के लिए मसाला बनाते हैं वो भी एक रेशियो चार या एक रेशियो पाँच का बनाते हैं। तो यानी कि एक बोरी में अगर वहाँ पे हमारा तीन तसला सीमेंट निकल रहा है तो वहाँ जो हम बालू डालेंगे वो पंद्रह तसला डालेंगे। तो यहाँ जो हमारा एवरेज निकल के आता है एक बोरी सीमेंट में जो हमारा प्लास्टर होता है बाहर के दीवार पे वो लगभग आपका 80 स्क्वायर फीट होता है, पचहत्तर से 80 स्क्वायर फीट कवरेज देता है। अब वहीं क्या है कि छत में जो हम प्लास्टर की मोटाई रखते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा छः से आठ एम एम रखते हैं। ज़्यादा मोटा अगर आप रखिएगा तो वो गिर जाता है वहाँ पे, तो पाँच से छः एम एम का अगर आप रखते हैं तो ठीक है। तो उसके लिए हम जो मसाला बनाते हैं वो लगभग आप जैसे छः एम एम के लिए आप थोड़ा सा तेज़ मसाला बनाएंगे, यानी एक तसला अगर आप सीमेंट ले रहे हैं तो फिर आपको उसमें तीन तसला ही बालू डालना है। तो एक रेशियो तीन का हम वहाँ पे मसाला बनाते हैं। तो फिर छत के लिए हमारा कितना एवरेज निकल के आ जाता है, यानी एक बोरी में हमारा कितना छत में प्लास्टर होगा, तो लगभग जो एक बोरी में आपका छत में 120 से 150 स्क्वायर फीट प्लास्टर आराम से हो जाता है, आप आराम से कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है तो Comment ज़रूर कीजिए, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए।